दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। देखिए, पेरोल मॉड्यूल पे आपको प्रपत्र 9 कैसे भरना है, इसकी जो पोर्टल खुलने की तिथि होती है वो 21 तारीख से लेकर 25 तारीख तक ही होती है। अगर आपने इस बीच में नहीं भरा तो आप online prapatra 9 नहीं भर पाएंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जब आपने कोई लीव नहीं ली है तो कैसे भरेंगे, एक लीव कैसे भरेंगे, एक से ज़्यादा लीव कैसे भरेंगे और अलग-अलग टाइप की लीव्स कैसे भरेंगे। अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो उसको कैसे सही करेंगे, और अगर आप सेल्फ क्वारंटीन में हैं या कोविड नाइन्टीन हो रखा है आपको तो कोरोना लीव कैसे भरेंगे। तो वन बाई वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम पोर्टल पर चलते हैं। ये मानव संपदा का पोर्टल है, E H R M S dot U P S D C dot G O V dot in. इसको आप लॉगिन करेंगे यूज़र आई डी पासवर्ड डाल के। और देखिए, ये जो लीव है ये प्रपत्र 9 जैसे भरा जाता था पहले ऑफलाइन, जैसे हेड भरते थे और हेड या इंचार्ज तो वो ही भरेंगे, सबको भरने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, पहले हमने E H R M S login किया। सबसे पहले पेरोल में जाएंगे, बेसिक एजुकेशन में जाएंगे। उसके बाद में आपको कहाँ जाना है, अटेंडेंस में। अटेंडेंस में जाने के बाद में अगर आपने कोई भी लीव नहीं ली है तो आपको फिल अटेंडेंस में नहीं जाना है, आपको सीधा लॉक अटेंडेंस में जाना है। लॉक अटेंडेंस डेटा में जाएंगे आप। सबसे पहले आप देखेंगे कि आपके जितने भी एम्प्लॉई हैं, हेडमास्टर, टीचर, असिस्टेंट टीचर दिखेंगे, शिक्षा मित्र और अनुदेशक नहीं दिखेंगे। अगर टीचर्स कोई भी मिसिंग है तो इसके लिए आप बीआरसी पे बात करेंगे, एप्लीकेशन देंगे कि आपका ये टीचर मिसिंग है, ये ई एच आर एम एस में नहीं आ रहा है, ये वहीं से ही करेक्ट होगा। लॉक पे क्लिक करने के बाद में आप ये डेटा सबमिट कर देंगे और प्रिंट कर देंगे। अब देखिए दूसरा ऑप्शन, जब हमें अटेंडेंस भरनी है तो पेरोल में जाएंगे, बेसिक एजुकेशन में जाएंगे और अटेंडेंस में जाएंगे। अटेंडेंस में जाने के बाद में फिल अटेंडेंस करेंगे, जिसकी भी आपको करनी है उसकी फिल अटेंडेंस करेंगे। मान लीजिए इनकी करनी है ऐड एडिट अटेंडेंस, और मान लीजिए 10 दिन की मेडिकल लीव ले रखी है इन्होंने, तो 10 दिन सेलेक्ट कर लेंगे, 8 तारीख से लेके 17 तारीख तक की ले रखी है तो 17 तारीख सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे आएंगे, रीजन सेलेक्ट करेंगे, मेडिकल लीव, सैंक्शन है तो सैंक्शन लीव, और रिमार्क्स मेडिकल या कुछ भी जो भी रिमार्क है, फिर उसको सबमिट करेंगे। अब मान लीजिए दूसरे टीचर की लीव है, फिर से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद में दूसरे टीचर की लीव है, एक लीव है तो कैसे भरेंगे, एक से ज़्यादा है लीव तो कैसे भरेंगे। देखिए लीव फ्रॉम मान लीजिए एक अप्रैल से एक अप्रैल तक ली, एक लीव, ऑटोमेटिक डेज सेलेक्ट हो जाता है, number of days. Casual leave ली, स्टेटस सेलेक्ट किया, सैंक्शन लीव, यहाँ पे पर्सनल वर्क या जो भी कुछ हो जिस वजह से भी ली हो, इसको सबमिट करेंगे। अब देखिए एक से ज़्यादा ही लीव ली है तो अब देखिए दूसरी लीव भरेंगे। मान लीजिए अब दो दिन की लीव ली है, पंद्रह तारीख से लेके सोलह तक, पंद्रह और सोलह, पंद्रह से सोलह तक हमने दो लीव ले ली। Select reason, casual leave select कर ली और यहाँ पे सैंक्शन लीव सेलेक्ट कर ली। ऐसे सेम केस जैसे मैंने मेडिकल लीव बताया, ऐसे ही मैटरनिटी लीव का सिलेक्ट कर लेंगे। अगर मैटरनिटी लीव तो ज़्यादा दिनों की होगी तो पूरा वीक सेलेक्ट, पूरा जो महीना है मैटरनिटी लीव के केस में पूरा महीना, जैसे इक्कीस तीन से लेके बीस चार तक पूरा का पूरा सिलेक्ट कर लेंगे। रिमार्क्स, पर्सनल वर्क, सबमिट। देखिए यहाँ पे ये जो भी अभी लीव आपने भरी है वो दोनों दिख रही हैं। देखिए ये एक दिन की लीव, ये दो दिन की लीव, नीचे दिख जाती हैं ये लीव। तो इस तरीके से आप ये लीव भर देंगे। अब मान लीजिए तीसरे एम्प्लॉय ने मैटरनिटी लीव ली है, मैटरनिटी लीव, तो मैटरनिटी लीव को कैसे सेलेक्ट करते हैं? मान लीजिए पूरे महीने की मैटरनिटी लीव पे चल रहे हैं तो एक महीने की सिलेक्ट हो गई, एक सौ अस्सी दिन की एक साथ सेलेक्ट नहीं होती है, हर महीने सेलेक्ट करनी पड़ेगी। तो इक्कीस मार्च से बीस अप्रैल तक थर्टी वन डेज़ की हो गई। सिलेक्ट रीज, रीज़न सेलेक्ट करना है, maternity leave, select status, sanction leave और यहाँ पे मैटरनिटी लिख देंगे।
ये आपकी ये सेव हो गई। अब हम देखते हैं कि किसने कितनी लीव ली है और अब हमें क्या करना है। बैक जाएंगे हम, लॉक अटेंडेंस डेटा में जाएंगे आप। अब देखिए लॉक अटेंडेंस डेटा में गए आप तो सबकी देखिए लीव आ गई है। एम्प्लॉय का नेम आ गया है, casual leave 1, employ name casual leave 2, date भी आ गई, employ name मेडिकल लीव 10, employ name maternity leave 31। तो ये सारी लीव आपने ये सेलेक्ट कर ली है। अगर ये सारी लीव सही हैं तो आप इनको लॉक कर देंगे, और सही नहीं है तो क्या करेंगे आप, आप प्रॉपर तरीके से चेक कर लें। अगर आपने लॉक कर दी तो फिर कोई ऑप्शन नहीं है सही करने का। लॉक से पहले ही चेक कर लें आपने जो लीव भरी है वो सही है या नहीं है। अब देखिए क्या है, जिसकी भी लीव गड़बड़ है उसके लॉगिन में जाएंगे। एक बार फिर से बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे ऐड एडिट अटेंडेंस में जाएंगे, फिर नीचे जाएंगे अटेंडेंस फील्ड में और यहाँ पे डिलीट कर देंगे, डिलीट रिकॉर्ड, ओके कर दिया। बैक जाइए, फिर दूसरे एम्प्लॉय की में गड़बड़ी है तो दूसरे एम्प्लॉय के में जाएंगे, ऐड एडिट अटेंडेंस में, और फिर सबसे नीचे जाएंगे अटेंडेंस फील्ड में जाएंगे। जो भी गलत है उसको डिलीट कर देंगे, जो गलत नहीं है उसको वैसा ही रहने देंगे। बैक जाएंगे, जिस एम्प्लॉयज़ की भी गलत है बस उसकी करनी है आपको सही, सबकी डिलीट नहीं करनी है, नहीं तो सारी लीव जो आपने भरी है वो डिलीट हो जाएंगी। बैक जाएंगे। देखिए अब हम देखेंगे कि आपको कैसे अटेंडेंस का प्रिंट आउट निकालना है और कहाँ साइन करके आपको बीआरसी पर जमा करना है और अपने रिकॉर्ड में रखना है। तो सीधा जाइए पेरोल, पेरोल के बाद बेसिक एजुकेशन और अटेंडेंस में। आपने फिल अटेंडेंस में अटेंडेंस भर दी होंगी, वो अटेंडेंस आ जाएंगे आपकी। फिर आप जाएंगे लॉक अटेंडेंस डेटा में। लॉक अटेंडेंस डेटा में मेरी कोई भी लीव नहीं है दोनों एम्प्लॉयज़ की, तो मैं डायरेक्ट लॉक कर रहा हूँ। और लॉक करने से पहले आपको ये दो बार चेक कर लेना है कि किसी की भी अटेंडेंस गलत ना भर जाए, क्योंकि एक बार करने के बाद में फिर आपका कोई भी ऑप्शन नहीं है आपके एंड पे कि वो सही हो सके। देखिए leave reason, no leave, no leave और ये ऑफिशियल रिमार्क्स और number of days leave, all day present, ये सारी चीज़ें आपको देख लेनी है। इसके बाद में आप लॉक करेंगे, लॉक Are you sure you want to lock two records, देखो यहाँ पे भी पूछ रहा है, तब भी आप चेक कर लें। हमने ओके किया इसको। अब successfully locked two records, lock हो गया। अब ये अब ये इस महीने का लॉक हो गया है। अब आप इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते। अब यहाँ पे ये जो प्रिंट का ऑप्शन आ रहा है, इस प्रिंट पे क्लिक करेंगे और आपका ये प्रिंट आउट आ गया। प्रिंट आउट के बाद में क्या कर देना है आपको, यहाँ पे साइन करके भेज देने हैं। तो यहाँ पर ये ये चीज़ें ऑप्शन आ जाएगा आपका, या सिग्नेचर करके भेज देने हैं आपको। जिसके लॉगिन से भी आपने सबमिट किया है उसके लॉगिन का नाम आ जाएगा कि किसने सबमिट किया है। अब देखिए, अगर किसी को कोविड नाइन्टीन हो गया है और उसको कैसे अप्लाई करना है, उसको सीधा एप्लीकेशन लिख के अपनी कोविड की रिपोर्ट लगा के, या होम क्वारंटीन में हैं, दूसरे लोग होम क्वारंटीन में हैं, तो सीधा सीधा उनको एप्लीकेशन लिख देना है और जो आपका फैमिली मेम्बर है उसकी रिपोर्ट लगा के ऑफलाइन और बीईओ को व्हाट्सअप पे करना है। ऑनलाइन में लीव नहीं लेनी है, ऑनलाइन में कोई ऑप्शन नहीं है। आप रजिस्टर में लिखेंगे जितने दिन भी, चौदह दिन की लीव ली है आपने, पंद्रह दिन की ली है, तो उसमें आप रजिस्टर में लिखेंगे Covid nineteen work from home और अपना पत्र व्यवहार में भी लिख देंगे और ये सारी रिपोर्ट वहाँ पे फ़ोटोकॉपी लगा देंगे। ऑनलाइन में आपको कोई लीव नहीं लेनी है, ऑनलाइन में ऑल डे प्रेजेंट दिखाना है। और दूसरी चीज़, अगर आपका नाम नहीं आ रहा है उस विद्यालय में तो आपको बीआरसी पे कांटेक्ट करना है। बीआरसी पे मास्टर डेटा होता है, अगर कोई भी प्रॉब्लम हुई है तो वो वहाँ से करेक्ट किया जाएगा। आई होप कि आपकी सारी क्वेरी क्लियर हो गई होंगी। अगर आप फिर भी कोई क्वेरी है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।